अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम Cobbler Cobbler पोइम की कॉम्प्रिहेंशन करेंगे। उसमें हम ओरल communication करेंगे। ओरल कहते हैं, ओरल communication कहते हैं ज़ुबान से बोलना। और आज हम इसमें साउंड, साउंड्स कहते हैं आवाज़ को। जब भी हम इंग्लिश या जैसे बात करते हैं तो लिखने में तो हम अल्फ़ाबेट्स लिखते हैं, लेकिन हर अल्फ़ाबेट की एक साउंड होती है, एक आवाज़ होती है। तो आज हमने consonant blends करने हैं। तो आपको याद होगा कि आपने अल्फ़ाबेट्स तो सीख लिए हैं, उन अल्फ़ाबेट्स में फाइव वॉवल्स हैं और बाकी जो अल्फ़ाबेट्स हैं उनको consonants कहते हैं। अब जैसे ये एक कॉन्सोनेंट है बी, तो लिखने में कैपिटल बी और लोअर केस बी इस तरह से लिखते हैं, लेकिन जब हम इसको बोलेंगे तो बेड, ब, ब की साउंड आएगी, ठीक है। इसी तरह ये एक और कॉन्सोनेंट है एल, लाइट जैसे इससे शुरू होती है, लाइट ल। तो अब आप ये दो अलहदा अलहदा consonants हैं, ब्लेंड कहते हैं जब हम इन दोनों को मिक्स कर देंगे। ब्लेंड का मानी होता है ज्वाइन करना, किसी को इकट्ठा करना। Blending of letter sounds making the sound of a word. हम दो जो लेटर्स हैं उनकी साउंड को मिक्स करके एक साउंड बनाएंगे। जैसे इस एग्जाम्पल में आप देखें कि हमने बी और एल को ज्वाइन किया और इससे बल बन गया, ठीक है। अब हमने इससे इस consonant blend से इसकी एग्जाम्पल्स देखते हैं। और ये कॉन्सोनेंट ब्लेंड जो है ये वर्ड्स के शुरू में आ रहा है, तो इसको इनिशियल consonant blend कहेंगे। जैसे ये क्या है, ये एक क्लास है। क्लास को उर्दू में जमात भी कहते हैं। तो क्लास आप देख रहे हैं कि इसमें cl जो है वो हमारा consonant blend है। इसकी और एक है, जैसे ये क्या है, जब आप खुश होते हैं तो आप क्या करते हैं, क्लैपिंग करते हैं। तो क्लैप, हाथों को एक दूसरे के ऊपर मार के आवाज़ पैदा करना, उसको ताली बजाना भी कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं क्लैप। तो इसमें भी आप देख रहे हैं कि cl यूज़ हुआ है। फिर है ये क्लिप, आप दो जो पेपर्स हैं उनको इकट्ठा करने के लिए क्लिप का यूज़ करते हैं, तो ये है क्लिप। फिर उसके बाद ये क्या है, ब्लैक। आपके हम सबके जो सर के बाल होते हैं वो काले होते हैं, तो ब्लैक bl से स्टार्ट हो रहा है। नेक्स्ट है ब्लाइंड। ब्लाइंड जो है उस शख्स को कहते हैं जिसे नज़र ना आए, और उसकी पहचान होती है कि उसने काली ऐनक लगाई होती है और उसके हाथ में एक सफ़ेद छड़ी होती है।
और जो हम आ, अपनी जो विंडो होती है खिड़की उसके आगे जो इस तरह का कर्टन लगाते हैं उसको भी ब्लाइंड कहते हैं। दोनों के स्पेलिंग एक ही है ब्लाइंड और ये bl से स्टार्ट हो रहा है। फिर उसके बाद है आप देखें कि ये पानी है समुंदर का पानी नीले रंग का होता है। इसके अलावा अगर अपने ऊपर आप नज़र डालें तो आपको आसमान भी नीला नज़र आएगा। अल्लाह ताला कुरान में कहता है क्या तुमने आसमान नहीं देखा जो सतूनों के बगैर है? तो प्यारे बच्चों अल्लाह ताला ने मेरे और आपके लिए हमारे इर्द गिर्द बहुत सारी निशानियाँ रखी हैं और अल्लाह हमें हर वक्त देख रहा है। हमें ये एहसास रखते हुए झूठ नहीं बोलना चाहिए हमेशा, क्योंकि अल्लाह ताला हमें सुनता भी है और जो कुछ हम मुंह से बोलते हैं वो दो फरिश्ते भी उसको रिकॉर्ड करते हैं। ये क्या है? ड्राई लीव्स। ड्राई ड्राई कहते हैं खुश्क। जब पत्ते खुश्क हो जाते हैं तो वो दरख्तों से झड़ जाते हैं। ड्राई ड्राई खुश्क को कहते हैं। ड्राई लैंड भी हो सकती है। जब आप गीले कपड़े हवा में फैलाते हैं तो वो भी खुश्क हो जाते हैं। तो ड्राई मीन्स खुश्क होना। फिर आपने पानी पीते हैं, पानी को मशरूब कहते हैं, ड्रिंक कहते हैं। दूध भी एक ड्रिंक है, तो पानी हमेशा हमेशा बैठकर पीना चाहिए। ये क्या है? ड्रीम। जब आप सोते हैं तो सोते में जो आपको ख्वाब आते हैं उनको ड्रीम कहते हैं। ड्रीम, तो इसमें dr जो है वो कॉन्सोनेंट है। फिर ये क्या है? ब्राउन। आपके पास ब्राउन टॉयज होते हैं, भालू, ये भूरे रंग का होता है तो ये ब्राउन कहलाता है कलर। फिर ये क्या है? दरख्त की शाख, इसको इंग्लिश में कहते हैं ब्रांच। और ये क्या है? झाड़ू, और इंग्लिश में इसको कहते हैं ब्रूम। और उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और।